कि मोहब्बत ने मोहब्बत को मोहब्बत से पुकारा है। सुने होंगे, कर्ता ने कर्म को कर्ण से, संप्रदान को के लिए अपादान से, संबंध काके की अधिकरण में पर। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं hindi vyakaran के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी कारक के बारे में। कारक क्या होता है, इससे रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे वो क्लास एट्थ हो चाहे वो क्लास नाइन्थ हो, आपके एग्जाम में फिक्स ही पूछा जाता है। तो चलिए आज हम लोग कारक के बारे में इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक आप लोग को जरूर देखना है और कारक से जितना भी रिलेटेड आप लोग को सवाल रहेगा सारा सवाल आप लोग का सॉल्व हो जाएगा इस वीडियो के देखने के बाद। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि कारक होता क्या है। देखिए कारक, कारक क्या होता है कि संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो वाक्य के अन्य शब्दों खासकर क्रिया से अपना संबंध प्रकट करता है। यानी जो कारक जो होता है अधिकतर किससे संबंध प्रकट करता है, क्रिया से, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, कारक बोलेंगे। <clears throat> अब जब तक हम लोग एग्जाम्पल नहीं देखेंगे तब तक हम लोग को समझ में नहीं आएगा। तो चलिए एग्जाम्पल क्या हुआ, जैसे राम ने रावण को मारा, यानी किसने मारा, राम ने मारा। किसको मारा, रावण को। तो सबसे पहले आप लोग जब यहाँ आप लोग पढ़िएगा तो सबसे पहले पहचानने के लिए सीख जाइएगा कि कौन क्या है। देखिए राम आपको शुरू में दिख रहा है तो मार रहा है कौन, राम मार रहा है। तो जो काम करता है उसे हम लोग कर्ता बोलते हैं। तो राम हो गया कर्ता, है ना। मारता है, क्योंकि कारक जो होता है अधिकतर क्रिया से अपना संबंध प्रकट करता है। तो मारना क्या हो जाएगा, क्रिया। मारना, पीटना, खेलना, कूदना, वीडियो देखना, ये सब क्या है, आपका क्रिया है। तो ये हो गया आपका क्रिया और राम हो गया कर्ता। मार किसे रहा है, रावण को। तो जिसको मार रहा है, जो काम कर रहा है, रावण को मार रहा है, तो ये रावण में आपका हो जाएगा कर्म हो जाएगा। अब हम लोग समझते हैं कि कारक के जो भेद, कारक के आपका टोटल आठ भेद होता है। आठों भेद को हम लोग डिटेल से समझते हैं। यहीं से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा तो बस आपका क्लियर एग्जाम में भी आप क्वेश्चन को टिक मार के ले आएंगे। तो देखिए कारक के जो होते हैं टोटल आठ भेद होते हैं। कारक के कितने भेद होते हैं, आठ भेद। तो टोटल आठों भेदों को याद रख लीजिएगा, क्योंकि आठों भेदों को याद रखने से आपका क्या होगा, <clears throat> आप लोग के एग्जाम में आपको सहूलियत होगा आपको एग्जाम में टिक मारने में। देखिए पहला जो है कर्ता कारक, दूसरा है कर्म कारक, तीसरा है कर्ण कारक, चौथा है संप्रदान कारक, पांचवा है अपादान कारक, छठा है संबंध कारक, सातवां है अधिकरण कारक और आठवां है संबोधन कारक। ये आठ गो कारक के भेद है। तो ये आठों भेद को कारक का वाला आप लोग याद रख लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में यहीं से आपके एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। तो देखिए कर्ता कारक, कर्म कारक, करण, ये सब तो आठों हो गया। अब हम लोग विभक्ति के बारे में समझते हैं। देखो कर्ता कारक जो होता है इसको हम लोग प्रथमा विभक्ति बोलते हैं, और जो कर्म कारक होता है उसे हम लोग बोलते हैं द्वितीय विभक्ति, करण कारक को तृतीय विभक्ति, संप्रदान कारक को चतुर्थी विभक्ति और अपादान कारक को पंचमी विभक्ति, संबंध कारक को षष्ठी विभक्ति और अधिकरण कारक को सप्तमी विभक्ति, संबोधन कारक को अष्टमी विभक्ति हम लोग कहते हैं। अब karak ka chinh kya hota hai, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछ देगा कि मैंने उसको मारा, तो ये कौन कारक में आएगा? तो इसको हम लोग समझते हैं कि कारक के चिन्ह क्या होते हैं ना। तो देखिए पहला जो कर्ता कारक है, कर्ता कारक का चिन्ह जो होता है वो ने होता है। कर्ता कारक का चिन्ह क्या होता है? वो ने होता है। कर्ता कारक का चिन्ह ने होता है। कर्म कारक का चिन्ह को होता है। करण कारक का चिन्ह से या द्वारा, दोनों का मतलब ये एक ही होता है। संप्रदान कारक का चिन्ह होता है को या के लिए। अपादान कारक का चिन्ह होता है से। संबंध कारक का चिन्ह होता है का या के या की। अधिकरण कारक का चिन्ह होता है में या पर। संबोधन कारक का चिन्ह होता है हे, अरे, अजी इत्यादि, और कुछ भी हो सकता है। आप इसको याद कैसे रखा जाए, यही सबसे इम्पोर्टेंट है। आप शुरू में सुने होंगे किसी बच्चों के दूसरे के मुंह से, या कभी-कभी सुने होंगे कर्ता ने कर्म को कर्ण से, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में पर, इस तरह संबोधन है जी अरे, इस तरह से आप लोग सुने होंगे, है कि नहीं। तो बहुत ही डिफिकल्ट लगता होगा, लेकिन आज इजी तरीके से हम लोग सीखेंगे, है कि नहीं। जैसे बोलते कर्ता ने कर्म को कर्ण से, है ना, इस तरह से हम लोग सीखेंगे। जैसे कि एक हिंदी का गाना आप लोग सुने होंगे कि मोहब्बत ने मोहब्बत को मोहब्बत से पुकारा है, इस तरह से कुछ गाना सुने होंगे। माफ़ कीजिएगा, थोड़ा मेरा आवाज़ उस तरह से नहीं है। तो कर्ता ने कर्म को कर्ण से, इस तरह से मोहब्बत ने मोहब्बत को मोहब्बत से, है ना, इस प्रकार से कुछ गाना से रिलेट करके कुछ पढ़िएगा आप लोग, इजी से याद हो जाएगा। तो देखो कर्ता ने, कर्ता का क्या हो जाएगा, तो कर्ता का चिन्ह क्या हो जाएगा, ने। कर्ता कारक का चिन्ह क्या हो जाएगा, ने। कर्ता ने कर्म को, इसका मतलब कर्म कारक का चिन्ह क्या हो जाएगा, को। कर्ता ने कर्म को कर्ण से या द्वारा, है ना, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में या पर, संबोधन है जी अरे। अब सबसे दिक्कत क्या होता है, देखिए यहाँ पर करण कारक का जो चिन्ह होता है से, और यहाँ पर अपादान कारक का चिन्ह जो होता है से, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये अपादान और संबंध कारक का जो आपको दिख रहा है यहाँ शुरू में, संप्रदान कारक का और अपादान कारक का, करण कारक का, इस से चिन्ह क्या मतलब क्या होता है, अब आपको हम एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाते हैं ताकि आप इजी से समझ सकें। देखिए आपको जैसे आपको कर्ता ने, ये कर्ता का चिन्ह क्या हो गया, ने। अब इसका एग्जाम्पल देखो, जैसे मोहन ने खाया, मोहन ने क्या किया, खाया। तो यहाँ जो आपको ने दिख रहा है, ने, इसका मतलब मोहन ने खाया, तो इसमें कौन कारक छुपा है, इसका मतलब ने, ने किसका होता है, कर्ता, इसमें कर्ता कारक है। कौन कारक है, कर्ता कारक है। ये चीज आप समझ गए। दूसरा देखिए कर्म कारक में, कर्म कारक का क्या चिन्ह होता है, को, कर्ता ने कर्म को। अब एग्जाम्पल देखिए, सोहन मोहन को पीटता है, किसे पीटता है, मोहन को। इसमें कौन सा कारक चिन्ह छुपा है, इसमें को कारक चिन्ह छुपा है, तो कौन सा कारक हो जाएगा, तो मेरा कारक हो जाएगा कर्म कारक, क्योंकि कर्म का चिन्ह क्या होता है, को होता है। इसी तरीके से आप पहचान लेंगे, कितना आसानी होता है।
उसके बाद देखिए थर्ड में करण कारक। तो करण कारक क्या होता है? करण कारक का चिन्ह से या द्वारा है ना। तो जैसे मैं कलम से लिखता हूँ, कलम से लिखता हूँ। आप देखिए यहाँ पर कलम से लिखता है, इसका मतलब दे से का मतलब यहाँ जो निकल रहा है साथ में, से मतलब क्या हो गया? साथ में, अपने साथ में, मतलब एक साथ अपने साथ में लिख रहे हैं। देखिए हम एक कलम के साथ लिख रहा हूँ, मेरा कलम क्या है? एक साथ है, एक हाथ के साथ क्या हुआ? जुड़ा हुआ है। चाहे मेरे कलम द्वारा लिखा जाता है, यानी इस मेरे द्वारा कलम से लिखा जाता है, दोनों बातें क्या हो गया? मेरे द्वारा कलम से लिखा जाता है या मैं कलम से लिखता हूँ, दोनों बात क्या हो गया? एक ही हो गया। तो इसमें जो से जो आपको दिख रहा है, ये जो से आप लोग का अपादान कारक नहीं मार दीजिएगा, क्यों? ये कर्ण कारक होगा। कलम से लिख रहे हैं एक साथ, जब आप साथ में किसी चीज को लेते हुए लिखेंगे तो वो आप करण कारक में आएगा। नेक्स्ट समझते हैं संप्रदान कारक। संप्रदान कारक का चिन्ह क्या होता है? को या के लिए, को या के लिए। कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान को के लिए, ये सब चीज आपको याद होना चाहिए। तो को के लिए, तो देखिए इसका एग्जाम्पल क्या है कि राम ने श्याम को पुस्तक दी। राम ने किसे पुस्तक दी? श्याम को। अब ये सब आप लोग कर्ता कारक फिर मत मार दीजिएगा, क्योंकि ने यहाँ लगा दे, ने आपका कर्ता कारक में केवल कर्ता और आपका क्रिया रहेगा, कर्म कारक में इस तरह से नहीं रहेगा। तो इसको याद रखिएगा कि संप्रदान कारक का जो चिन्ह को के लिए, इसमें को जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, राम ने श्याम को क्या दी? पुस्तक दी। या तो ऐसे कर सकते हैं, राम ने श्याम के लिए पुस्तक खरीदी, राम ने श्याम के लिए पुस्तक खरीदी, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं पांचवा नंबर है अपादान कारक। क्या है? अपादान कारक। अपादान कारक का चिन्ह क्या होता है? से। कर्ता ने कर्म को संप्रदान को के लिए अपादान से, तो अपादान से। अब इस से का मतलब क्या होता है और जो कर्ण कारक में से था इसका मतलब क्या होता है, अब हम लोग समझते हैं। देखिए कर्ण कारक वाला जो से है वो कलम साथ में लेकर हम लिख रहे थे। आप देखिए इसका एग्जाम्पल अपादान कारक का क्या हो जाएगा, पेड़ से पत्ते गिरते हैं। देखिए यहाँ पर से का जो अर्थ निकल रहा है ना, इसका मतलब अलग होने का अर्थ निकल रहा है, क्योंकि पेड़ से क्या हो रहे हैं, पत्ते अलग हो रहे हैं। देखिए अलग हो रहे हैं, और कलम से लिख रहे हैं, हम इसको साथ में लेकर लिख रहे हैं, और पेड़ से पत्ते अलग गिर रहे हैं। तो देखिए दोनों का से का मतलब क्या होता है, अलग अलग हो जाता है। तो देखिए जब साथ में लेकर लिखेंगे, जब अपना साथ लेकर लिखेंगे तो वो हो जाएगा कर्ण कारक, और जब अलग होने का बात होगा तो वो हो जाएगा आपका अपादान कारक। तो इसको भी आप याद रखिएगा, पेड़ से पत्ते गिरते हैं। नेक्स्ट है कि संबंध कारक। संबंध कारक क्या मतलब संबंध बनाएगा, जैसे का, के, की। जैसे मोहन का घोड़ा दौड़ता है, इसका मतलब किसका घोड़ा दौड़ता है, मोहन का। देखिए मोहन और घोड़ा ये दोनों संबंध बना रहा है, घोड़ा दौड़ रहा है लेकिन किसका, मोहन का। ये जो का है ना आपका संबंध बना रहा है, समझा कि नहीं है। तो मोहन का घोड़ा दौड़ता है।
नेक्स्ट आपका कारक है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का चिन्ह जो होता है में या पर, में या पर। जैसे आप मेरा वीडियो जो है यूट्यूब में देख रहे हैं, कहाँ देख रहे हैं? यूट्यूब में देख रहे हैं, चाहे मोबाइल में देख रहे हैं, चाहे मोबाइल पर देख रहे हैं, पर नहीं आप लोग तो ऊपर से देख नहीं रहे। इसका मतलब आप लोग जो है मेरा वीडियो यूट्यूब में देख रहे हैं, या हो सके कोई इंस्टाग्राम के थ्रू से आप शेयर किया होगा, व्हाट्सएप के थ्रू तैयार, लेकिन ये यूट्यूब में आप लोग देख रहे हैं। ये जो में जो है आपका कौन सा कारक आ जाएगा? अधिकरण कारक आ जाएगा। नेक्स्ट लास्ट संबोधन कारक है, इसका क्या होता है? हे और अरे। संबोधन कारक का चिन्ह जो क्या होता है, क्या होता है? हे और अरे। जैसे हे भगवान मुझे परीक्षा में पास करा देना, आप लोग सबको बोलते हैं, है कि नहीं? तो यहाँ क्या हो गया? संबंध का, सॉरी हाँ, संबोधन कारक का चिन्ह क्या हो जाएगा? हे या अरे, हे भगवान हमें परीक्षा में पास करा देना। तो इस प्रकार से कारक के जो आठों भेद है इस प्रकार से याद रखना। कोई भी आपको पूछेगा कि कारक के कितने भेद है तो फटाफट बोल दीजिएगा, कर्ता कारक, कर्म कारक, कर्ण कारक, संप्रदान करण, अपादान कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। इस तरह से टोटल चीजें आठों को इस तरह से अधिकरण कारक सबको बोल दीजिएगा, है ना। और जितना जितना चिन्ह होता है सब चिन्ह को याद रख लीजिएगा। जैसे कोई पूछेगा से किसका होता है, से आपका करण का हो जाएगा, अपादान का हो जाएगा। जब जुड़ने का बात रहेगा साथ में तो करण हो जाएगा, जब कल अलग होने का बात रहेगा, जैसे पेड़ से पत्ते अलग होते हैं तो आपका अपादान कारक हो जाएगा, है ना। इस प्रकार से कर्का के आरक आठों चिन्ह को याद रख लीजिएगा। अगर इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इस प्रकार से कारक का जो hindi vyakaran में है इसको हम डिटेल से यहाँ तक समझें। आपको हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे कि सवाल कैसे पूछा जाता है उसके बारे में हम बताएंगे। उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकेगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।